तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel teams always win में। तो आज की इस वीडियो में आईपीएल 2024 का match number second Punjab Kings versus Delhi Capitals का हम पूरा analysis करने वाले हैं, जिसकी मदद से आप बहुत ही अच्छी विनिंग्स कर पाओगे, जैसे कि हम पहले मैच में कर रहे हैं। तो जी हाँ, पहले मैच में अगर आपने टेलीग्राम पे हमारी टीम से खेला होगा तो भाई मस्त हमारी यहाँ पे क्लीन स्वीप जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्रिस ग्रीन को रोका, मैंने बोला था कि ऋतुराज गायकवाड़ को अवॉइड करके चल सकते हो। सेकंड इनिंग में जैसा कि बोला था कि पेसर लेगा विकेट, तो वही हुआ, ऋतुराज गायकवाड़ यहाँ पे फ्लॉप रहे, ठीक है। उसके बाद कैप्टन बनाया था मैंने फाफ डु प्लेसिस को, वो मेरे अच्छे गए। वाइस कैप्टन मैंने बनाया था रचिन रविंद्रा को, उन्होंने अच्छा किया। तो भाई ओवरऑल बहुत ही कमाल की टीम, और सबसे मेन पिक मुस्ताफिजुर रहमान को मैंने अपनी टीम में लिया था नौ परसेंट, दीपक चहर को ड्रॉप करके चला था। तो भाई ऐसी ही बेहतरीन टीम देता हूँ, ठीक है। उसके लिए आपको Telegram Channel ज्वाइन कर लेना और ये वीडियो पूरा देखना अगर आपको भी ऐसी विन करना। तो भाई कम से कम डेढ़ सौ पॉइंट की लीड से विन कर रहा हूँ सारे कंटेस्ट, और सारे यूज़र्स भी विन कर रहे हैं। तो भाई पूरा वीडियो अंत तक देखना अगर आपको भी यहाँ पे आज के मैच में, इस मैच में अच्छा खासा विन करना है। तो चलिए बिना किसी देरी के यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। तो भाई आगे बढ़ने से पहले एक लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट कर देना और शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना Youtube channel को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस शुरू करने से कुछ पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं यहाँ पे, तो बता दूँ। तो भाई Telegram Channel ज्वाइन करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि भाई यहाँ पे जहाँ पे टॉस होती है उसके बाद आपको पिच रिपोर्ट मिलती है, टॉस अपडेट मिलती है, फिर आपको फाइनल टीम मिलती है हमारी, और प्लेयर अपडेट कुछ वगैरह रहता है तो लास्ट मिनट भी पता चलता है। तो उसके लिए आपको हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना है। Free Teams मिलेंगी सब मैचेस की, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी जाइए हमारे TEAMSALWAYSWIN फैमिली का हिस्सा बन जाइए। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे अपने फेवरेट एप्लीकेशन Vision 11 की, जहाँ से बहुत ही लाखों हज़ारों कोई डेलो डेली विनिंग करते हैं। तो भाई यहाँ पे क्या फ़ायदा है, देखो सबसे पहले आपको एंट्री फ़ीस बहुत कम मिलती है, ठीक है। बाकी ऐप्स के मुकाबले भाई सीधा आपका प्रॉफिट होने लगता है अगर आप Vision 11 डाउनलोड कर लेते हो। तो यही है, देखो आप देख सकते हो भाई पाँच सौ इक्यावन रुपये का प्रॉफिट अगर आप पाँच हज़ार वाली लीग जो होती है वो खेलते हो हेड टू हेड में, तो आप आपके सामने है, आप कंपैरिजन देख सकते हो भाई। Lowest Entry Fee है, लोएस्ट कमीशन लेती है ये फैंटेसी ऐप। और भाई यहाँ पे Free Giveaways मिलते हैं आपको, Free Giveaways डेली मिलते हैं। पहले मैच में एक लाख रुपए का गिववे था, अभी नेक्स्ट मैच, इस मैच का गिववे लाइव नहीं हुआ बट जल्दी हो जाएगा, तो फ्री में गिववे ज्वाइन कर लेना, फ्री में आप जीत सकते हो ढेर सारा वैसा। अगर आपके पास खेलने के लिए पैसे नहीं है तो भाई Vision 11 डाउनलोड कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, रेफर कोड डालना है DREAM2WIN और डाउनलोड कर लेना है। और उस पर खेलोगे तो भाई आपको लो कंपटीशन मिलेगा, जिसकी मदद से आप बहुत ही अच्छा खासा विन कर सकते हो। तो हमारी टीम से खेलिए Vision 11 पे और लाखों हज़ार कमाइए। यहाँ पे आपको सेकंड इनिंग्स की टीम भी हम देते हैं, जो कि आप Vision 11 पे यूज़ करके लाखों हज़ारों कमा सकते हो। तो भाई ये इंपॉर्टेंट बातें हो गई। तो चलिए अभी मैच की तरफ बढ़ते हैं और analysis चालू करते हैं।
भाई ये match Punjab Kings versus Delhi Capitals एक नए स्टेडियम में खेला जा रहा है जिसका नाम है Maharaja Yadavindra Singh stadium cricket stadium. तो भाई ये पंजाब का नया स्टेडियम है, तो बहुत ही शानदार एक स्टेडियम यहाँ पे पंजाब की तरफ से बनाया गया, ठीक है। इसमें कैपेसिटी भी ऊपर काफ़ी ज़्यादा है उसके मुकाबले, ठीक है। सबसे मेन प्रॉब्लम था कि भाई उधर थोड़ा एक तो आ, पार्किंग का बहुत इशू आता था पुराने वाले स्टेडियम में, तो इसलिए यहाँ पे इस स्टेडियम का निर्माण हुआ है। तो भाई पर्सनली मैं इस स्टेडियम में खेला हूँ, लगभग एक डेढ़ साल पहले खेला था, ठीक है। एक डेढ़ साल पहले, एक डेढ़ से भी ज़्यादा ही ज़्यादा ही हो गया टाइम, ठीक है। तो मैं खेला हुआ हूँ, तब इतना कंप्लीट नहीं हुआ था, स्टेडियम बन रहा था, ठीक है। तो भाई इस ग्राउंड पे यहाँ पे फर्स्ट मैच खेला जा रहा है, ठीक है, इनॉग्रल मैच है, इसके पहले कोई मैच खेला नहीं गया। हाँ, सैयद मुश्ताक डोमेस्टिक मैचेस जैसे डिस्ट्रिक्ट वगैरह के होते हैं, स्टेट कैंप्स होते हैं, तो वो वगैरह बहुत हुए हैं। मैं पर्सनली भी इस ग्राउंड पे खेला हूँ। तो भैया आपको यहाँ की विकेट बताऊँ तो भाई एक अच्छी विकेट, बैटिंग विकेट मिलने वाली है। फ्रेश विकेट आपको हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा भाई, 180-200 वाला मैच भी देखने को मिल सकता है, अनलेस कोई बैट्समैन गलतियाँ ना करे। कोई बैट्समैन, क्योंकि क्या होता है भाई, कई, कई बार बैट्समैन ऐसे ही आउट हो जाते हैं ना, तो वो चीज़ एक मतलब अनएक्सपेक्टेड सी हो जाती है, उस पर कुछ बोल नहीं सकते। बाकी ओवरऑल आपको यहाँ पे पेसर्स की थोड़ी बहुत हेल्प मिलती नज़र आ सकती है, क्योंकि ग्रास हो सकता है विकेट पे, ठीक है। जैसा कि मुझे याद है जो मैं खेला था भाई, तब हमें ग्रासी विकेट मिला था एक, उस पर थोड़ा मूवमेंट भी मिलता है पेसर्स को, बाउंस अच्छा खासा रहता है यहाँ पे। तो पेसर्स और बैट्समैनों को खास इस मैच में ध्यान रखना है। बाकी कुछ मैच सैयद मुश्ताक के हों, उससे हम कुछ आइडिया ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ स्टैट्स हैं, ये डोमेस्टिक के स्टैट्स हैं, ठीक है। एवरेज स्कोर ही 160 प्लस है, ठीक है। बैटिंग फर्स्ट 14 जीते हैं और बैटिंग सेकंड यहाँ पे 9 बार जीते हैं। तो यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न आप आपके सामने देख सकते हो। तो भाई इससे उतना अंदाज़ा नहीं मिलेगा क्योंकि भाई सैयद मुश्ताक अली वगैरह में, डोमेस्टिक वगैरह में उतना हाई लेवल क्रिकेट नहीं होता जितना आईपीएल में होता है, क्योंकि भाई इसमें वर्ल्ड के बेस्ट प्लेयर्स खेलते हैं, इंटरनेशनल प्लेयर्स खेलते हैं। जैसा कि आ, कल के मैच में David Warner, Shikhar Dhawan, Liam Livingstone, Prithvi Shaw, बहुत ही तगड़े तगड़े प्लेयर हैं। एक अच्छा आपको हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। तो उस हिसाब से आ, ये चीज़ देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ फ्रेश विकेट मिलेगा, अच्छा बैटिंग विकेट मिलेगा, ये चीज़ ध्यान में रखना। तो वही देखो मैं बोल रहा था, ठीक है, एक अच्छा स्कोर है, देख सकते हो आप। फर्स्ट इनिंग में नोटिस करो 176, 148, 181, 177। तो भाई जहाँ पे 170 के ऊपर गया चेज़ नहीं हुआ, 148 डेढ़ सौ के नीचे बना, यहाँ पे चेज़ हो गया। तो ये बात ध्यान में रखना। बाकी फिर से बोल रहा हूँ उतना मैटर नहीं करेगा क्योंकि क्रिकेट बहुत अलग लेवल की हो जाती है। बट आप देख सकते हो पेसर्स को काफ़ी हेल्प मिला, पेसर्स ने काफ़ी विकेट यहाँ पे ऑलरेडी निकाल रखे हैं। तो ये आगे चलेंगे और यहाँ पे बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड की Punjab Kings versus Delhi Capitals. तो भाई टोटल मैच बत्तीस हुए हैं यहाँ पे, दोनों टीम ने सोलह मैचेस जीते हैं। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो भाई पंजाब ने एक मैच जीता है और वहीं पे दिल्ली कैपिटल्स ने दो मैच जीते हैं रिसेंट फॉर्म में। और और अगर मैं लास्ट पाँच मैचेस की बात करूँगा इन दोनों टीम्स का, तो भाई पंजाब किंग्स ने सिर्फ और सिर्फ एक मैच जीता है और दिल्ली कैपिटल्स ने चार मैच जीते हैं। बट भाई ऐसा कहूँगा कि भाई पंजाब किंग्स की जो बैटिंग लाइनअप है, बॉलिंग लाइनअप है, काफ़ी स्ट्रांग दिख रही है। तो उस मुकाबले मुझे लगता है पंजाब किंग्स फेवरेबल है इस मैच के, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या बनता है, ठीक है। तो फिलहाल यही रिकॉर्ड है। तो भाई ये कुछ रिसेंट मैचेस आपको दिखा रहा हूँ, साथ में ड्रीम टीम भी दिखा रहा हूँ उस मैच की, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो देखो भाई दिल्ली कैपिटल्स ने 213 बनाए थे, पंजाब किंग्स ने एक सौ अठानवे बनाए, जिसमें भाई लियाम लिविंगस्टन ने ऑलमोस्ट मैच जिता दिया था। अगर आपको याद होगा लास्ट पाँच में लास्ट छः छक्के चाहिए थे शायद, कुछ ऐसा ही था, ठीक है। बट वो एक दो बॉल रह गया था तो मिस हो गया, वरना वो जिता देते ऑलमोस्ट। तो रिले रोसो ने एट्टी टू not out करे थे, दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से खेलते थे तब, लेकिन अब पंजाब किंग्स की टीम की तरफ हैं। तो पृथ्वी शॉ ने 54 करे थे, डेविड वार्नर ने 46 करे थे, नौकिया ने दो विकेट लिया था। उसके बाद ईशांत शर्मा ने दो विकेट लिया था, खलील अहमद ने एक विकेट, अक्षर पटेल ने एक विकेट लिया था। एनरिक नॉर्किया अवेलेबल नहीं है भाई, वो शायद फादर बनने वाले हैं तो जल्दी अवेलेबल नहीं है उस उस लिए। पंजाब किंग्स की तरफ से अथर्वा तायडे भाई रिटायर्ड आउट हो गए थे, आपको याद होगा, स्लो खेल रहे थे। प्रभ सिमरन बाईस, उसके बाद सैम करन ने ग्यारह और दो विकेट लिया था। तो ड्रीम टीम कुछ आप आपके सामने देख ही सकते हो। तो उसके पहले का मैच अभी देख लेते हैं। तो भाई ये मैच हुआ था यहाँ पे, ठीक है। पंजाब किंग्स ने 167 बनाए थे, जिसमें डीसी ने 136 बनाए और आउट आठ विकेट खो दिए थे और 31 रन से मैच जीता था। तो प्रभ सिमरन सिंह देखोगे फिर से नाम आया, पहले मैच में बाईस ही थे लेकिन अभी 103 डायरेक्ट, ठीक है। सैम करन 20, हरप्रीत बराड़ ने चार विकेट लिए, राहुल चहर, नेथन एलिस ने दो विकेट लिए। उसके बाद डेविड वार्नर यहाँ पे चौवन चौरंजा रन करे थे, ठीक है, चौवन रन करे थे। ईशांत शर्मा ने दो विकेट लिया था, शिखर धवन को याद आउट करा था मेरे अगर याद है। मुकेश कुमार है यहाँ पे, अक्षर पटेल, प्रवीण दुबे और कुलदीप यादव ने एक विकेट ईच लिया था। तो भाई बॉलर्स का मैच रहा था, थोड़े चार बैट्समैन चल रहे थे, कुछ ड्रीम टीम आपकी स्क्रीन के ऊपर है, कुछ ड्रीम टीम यहाँ पे ऐसा रहा था। तो आपसे आपको इस दो मैच से काफ़ी हेल्प मिल सकती है कि कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो भाई पंजाब किंग्स की डायरेक्टली बात करते हैं अभी, ठीक है। तो भाई प्लेइंग इलेवन आपके सामने आप देख सकते हो, साथ में रिसेंट फॉर्म लिखी हुई है। तो भाई शिखर धवन पंजाब टीम्स के कैप्टन यहाँ पे, ठीक है। रिसेंट फॉर्म देखो तो सत्रह जीरो सात सत्तावन तीस अट्ठाईस एक आठ निन्यानवे not out, बहुत ही कमाल की पारी थी, निन्यानवे not out अगर याद होगा, लोअर ऑर्डर के बैट्समैन के साथ खेला था। तो भाई प्रभसिमरन सिंह शतक किया हुआ है इस टीम के खिलाफ, काफ़ी तगड़े बैट्समैन। आप देखना होगा प्रभसिमरन सिंह ओपन करते हैं या जॉनी बेस्ट ओपन करते हैं, तो इनमें से एक जना ओपन कर लेगा और एक जन वन डाउन कर लेगा। उसके बाद लियाम लिविंगस्टन, इन्होंने भाई 90 प्लस कितना 95 रन करे थे शायद, यहाँ था फोर पता नहीं, तो भाई कमाल की इनिंग थी। तो भाई Liam Livingstone must have pick रहते हैं हमेशा एक मेरी, ठीक है, मेरे फेवरेट प्लेयर हैं भाई, वन ऑफ the भाई क्या हिटिंग है भाई, बैट फ्लो देखा इस बंदे का, बहुत ही तगड़ा बंदा। बाकी अगर आपने देखा होगा प्रैक्टिस के वीडियोस देखोगे तो भाई बहुत ही कमाल का यहाँ पे टच में लग रहे हैं। उसके बाद जितेश शर्मा, ये भी काफ़ी अच्छे टच में लग रहे हैं। वाइस कैप्टनसी दे दी गई है यहाँ पे इन्हें पंजाब पंजाब किंग्स की। और उसके अलावा यहाँ पे रिसेंटली ही इंटरनेशनल डेब्यू हो चुका है इंडिया के लिए, तो उसका काफ़ी इनके कॉन्फिडेंस पे असर हुआ होगा और काफ़ी कॉन्फिडेंस ऊपर गया होगा। तो लास्ट टाइम से भी यहाँ पे आपको इनकी अच्छी परफॉर्मेंस दिख सकती है। बहुत ही कमाल के प्लेयर हैं। सैम करन एक ऑलराउंडर अभी देखना होगा, सैम करन या सिकंदर राजा। भाई मेरे हिसाब से सिकंदर राजा एक मैच चेंजिंग प्लेयर है, क्योंकि भाई हर लीग में जाके अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, हर लीग में हर टीम के खिलाफ हर टीम से खेलते हुए बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया। उसके बाद ऋषि धवन है, ठीक है, देखोगे तो विकटें निकाल रहे हैं कंसिस्टेंटली और बैटिंग से भी करके जा रहे हैं रन। हर्षल पटेल है, उसके बाद इन्होंने भी भाई देखोगे तो उतना कंसिस्टेंटली विकेट नहीं निकाले, बट दो मैचेस में तीन तीन विकेट निकाले हैं। राहुल चहर कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे हैं। कगिसो रिबाडा या फिर नेथन एलिस कौन खेलता देखना होगा, मेरे हिसाब से कगिसो रिबाडा को ही खिलाएंगे। उसके बाद यहाँ पे अर्शदीप सिंह आपके पास आ जाएंगे, जो कि बेहतरीन डेथ बॉलर और मस्ट है पिक हो जाएगी। तो आगे बात करते हैं यहाँ पे हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स की। वेन्यू के एक्चुअल स्टैट्स नहीं है क्योंकि स्टैट्स नहीं है, क्योंकि भाई पहला ही मैच है तो क्या ही स्टैट्स होंगे। तो बात कर लेते हैं हेड टू हेड स्टैट्स वगैरह की। तो भाई देख सकते हो शिखर धवन 10 मैच में 302 रन, 33 का एवरेज है। प्रभसिमरन सिंह तीन मैचेस में एक सौ सैंतीस रन, एक शतक है, जिसमें जॉनी बेयरस्टो ने छः मैचेस में 217 रन करे हैं दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ। लियाम लिविंगस्टन यहाँ पे छः मैचेस में 118 रन और तीन विकेट निकाले हैं। जितेश शर्मा चार मैच में 81 रन, सैम करन ने सात मैच में 86 रन और आठ विकेट यहाँ पे निकाले हैं। तो भाई ये बात हो कि हेड टू हेड की, और आगे के प्लेयर्स की बात करेंगे तो तो यहाँ पे ऋषि धवन ने दो मैच में चार रन करे, विकेट नहीं मिली। हर्षल पटेल ने सात मैच में आठ विकेट निकाले हैं। राहुल चहर ने नौ मैच में नौ विकेट, कगिसो रबाडा ने चार मैच में पाँच विकेट और अर्शदीप सिंह ने छः मैच में चार विकेट निकाले हैं। तो भाई ये कुछ लेखा जोखा रहा है पंजाब किंग्स के प्लेयर्स का हेड टू हेड के लिए। बाकी वेन्यू के स्टैट्स है नहीं है तो उसके अलावा ही आगे बढ़ेंगे। तो गाइस बेंच और इम्पैक्ट प्लेयर देख सकते हो आपके सामने। भाई सिकंदर राजा, या तो फिर देखो क्या हो सकता है कि भाई ऑलरेडी इतने फास्ट बॉलर्स हैं तो सैम करन को रेस्ट दिया जा सकता है, जिसकी जगह सिकंदर राजा खेल सकते हैं। या फिर क्या हो सकता है कि भाई फास्ट बॉलर्स ऑलरेडी चार, मेरे ख्याल से चार है, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह, ठीक है, हर्षल पटेल, सैम करन और ऋषि धवन, पांच फास्ट बॉलर्स हैं। उसकी जगह क्या हो सकता है कि हर्षल पटेल को बाहर बिठा के या तो फिर ऋषि धवन को बाहर बिठा के हरप्रीत बराड़ को खिलाया जा सकता है। और बाकी को यहाँ पे अथर्वा तायडे हैं, इनको मोस्ट प्रोबेबली यही यहाँ पे आपको दिखेंगे इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे आते हुए, ठीक है। तो भाई ये बात होगी फिर पंजाब किंग्स की। अभी आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे अपनी टीम दिल्ली कैपिटल्स की।
तो भाई दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से यहाँ पे आपको Prithvi Shaw, David Warner opening करते नजर आ जाएंगे। भाई Prithvi Shaw most probably impact player के तौर पे यूज़ किए जाएंगे, जो कि सिर्फ बैटिंग करने आएंगे, क्योंकि फील्डर भी उतने तगड़े नहीं और अगर आपने देखा होगा तो उतने फिट भी नहीं है फिलहाल, ठीक है। डेविड वार्नर काफ़ी कमाल का प्लेयर है भाई, आपको पता ही है, ठीक है। तो रिसेंट फॉर्म देख सकते हो thirty two, eighty one, twenty two, seventy, तो रिसेंट फॉर्म भी एक अच्छा खासा फॉर्म कह सकते हो। मिचेल मार्श काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके आपको जाने वाले हैं। तो twenty six plus one wicket, seventy two not out plus one wicket recent form में। उसके बाद ऋषभ पंत काफ़ी देर के देर के बाद वापसी कर रहे हैं, काफ़ी खुशी की बात है यार कि अपना इंडियन प्लेयर जो कि भाई इतने ट्रॉमा से गुजर के आया, एक्सीडेंट वगैरह हुआ, तो वो वापसी कर रहा है, तो उम्मीद है उनके लिए अच्छा प्ले करते हैं कि अच्छा खेलें, चलो ठीक है। उसके बाद ट्रिस्टन स्टब्स है, काफ़ी यंग है, तो साउथ अफ्रीका के अगर आपको पता होगा तो। उसके बाद ललित यादव एक अच्छे ऑलराउंडर हैं भाई, ठीक है। अभी इनका बात क्या कि भाई बीच में आ गया ना, थोड़ा यहाँ पे कमज़ोर हो रहा है बैटिंग ऑर्डर, ठीक है। मैं यही बात कर रहा था कि थोड़ा सा कमज़ोर है as compare to Punjab cap Punjab Kings, थोड़ा नहीं बोलूँगा कि काफ़ी कमज़ोर है। अगर आप देखोगे फर्स्ट चार काफ़ी ताबड़तोड़ है, उसके बाद थोड़ा सा मुझे थोड़ा सा मुझे कमज़ोर लग रहा है। उसके बाद अगर देखोगे अक्षर पटेल अच्छे कंसिस्टेंट ऑलराउंडर है, मस्ट है पिक होने चाहिए। कुलदीप यादव कंसिस्टेंटली विकेट निकालते हैं, अच्छे पिक रहने वाले हैं। मुकेश कुमार है आपके पास, एनरिक नॉक है, नहीं खेलेंगे, ठीक है। ये मैंने ये वीडियो पहले का है इसलिए इन्फॉर्मेशन मैंने लेट निकाला, तो एनरिक नॉकिया नहीं खेलेंगे, इनकी जगह खेलेंगे जाय रिचर्डसन। मोस्ट प्रोबेबली आपको पता नहीं है भाई जाय रिचर्डसन क्या कमाल का प्लेयर है। काफ़ी कम मैचेस में प्लेइंग वगैरह मिली है, पंजाब किंग्स की तरफ से खेलते थे जाय रिचर्डसन पहले, तो प्लेइंग नहीं मिली है, लेकिन बट बहुत ही कमाल का बॉलर है, जब भी खेलता हूँ मैं हमेशा लेता हूँ और हमेशा परफॉर्मेंस करके देता है। खलील अहमद लेफ्ट आर्म आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाली है। तो ये कुछ प्लेइंग इलेवन रहेगी दिल्ली कैपिटल्स की। अभी बात कर लेते हैं हेड टू हेड स्टैट्स की। तो भाई पृथ्वी शॉ के यहाँ पे नौ मैचेस में 213 रन, डेविड वार्नर की कमाल की परफॉर्मेंस है, बेस्ट कैप्टन के ऑप्शन इस मैच में रह सकते हैं और वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन रह सकते हैं। पचपन का एवरेज है। मिचेल मार्श दो मैच में सिक्सटी सिक्स रन, ऋषभ पंत का यहाँ पे एक ठीक ठाक है, ठीक ठाक भी नहीं बोल सकते, काफ़ी ख़राब परफॉर्मेंस है। ट्रिस्टन स्टब्स फिलहाल खेले नहीं है। ललित यादव ने तीन मैचेस में यहाँ पे छत्तीस रन करे हैं। तो इनमें से अगर आप देखोगे तो भाई डेविड वार्नर ही है जो एक अच्छा परफॉर्म कर पा रही हैं। उसके बाद यहाँ पे अक्षर पटेल बैटिंग से कुछ खास नहीं पर बॉलिंग से अच्छा है। कुलदीप यादव ने आठ में आठ विकेट निकाले हैं। मुकेश कुमार ने दो मैचेस में दो विकेट, एनरिक नॉकिया नहीं ही खेलेंगे। खलील अहमद नौ मैचेस में तेरह विकेट, एनरिक नॉकिया के भाई बेबी होने वाला उनके फादर बनने वाले हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली वो कुछ मैचेस मिस करेंगे, उसके बाद आ जाएंगे। तो ये हो गई दिल्ली कैपिटल्स के हेड टू हेड की बात प्लेयर्स की। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पे जो कि बेंच पे प्लेयर्स बैठे रहेंगे और इम्पैक्ट प्लेयर के आने के यहाँ पे दावेदार हो सकते हैं। तो उनमें से भाई प्लेयर्स हैं।
तो भाई उनमें से यश धुल आपको दिख रहे होंगे, ठीक है, यश धुल मोस्ट प्रोबेबली आ जाएंगे। उसके बाद ईशांत शर्मा ये भी खेल सकते हैं, ये भी एज आ इम्पैक्ट प्लेयर आ सकते हैं, ठीक है, बॉलिंग बैटिंग के हिसाब से। बाकी अगर चेंज होता है कुछ आपको हमारे Telegram Channel पे पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो आप Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। तो भाई अभी बात करेंगे प्लेयर्स बैटल की। प्रभसिमरन सिंह, ठीक है, ईशांत शर्मा के सामने भाई 26 बॉल में 36 रन करके एक बार आउट हुए हैं। खलील अहमद के सामने 29 बॉल में 34 रन एक बार। अक्षर पटेल के सामने 20 बॉल में 17 रन करें तो थोड़ा स्ट्रगल है। कुलदीप यादव के सामने काफ़ी ताबड़तोड़ खेले हैं। मुकेश यादव के सामने 3 बॉल में एक बार, मुकेश कुमार के सामने 3 बॉल में एक बार आउट हो चुके हैं। उसके बाद शिखर धवन ईशांत शर्मा का शिकार बनते हैं। आपको जैसा कि लास्ट सीज़न याद होगा तब भी मैंने प्लेयर बैटल में बताया था कि भाई ईशांत शर्मा से बच के रहना पड़ेगा। उसके बाद खलील अहमद है यहाँ पे, इन्होंने भी थोड़ा परेशान करा। उसके बाद कुलदीप यादव ने भी बांध के रखा है, ललित यादव ने भी यहाँ पे इन्हें बांध के ही रखा है। उसके बाद यहाँ पे जाय रिचर्डसन ने भी बांध के रखा है। तो भाई शिखर धवन का अच्छा खासा स्ट्रगल यहाँ पे प्लेयर्स के खिलाफ है। उसके बाद जितेश शर्मा, ठीक है, 4 बॉल में 5 रन है, आउट नहीं हुए हैं। खलील अहमद के सामने भाई ताबड़तोड़ है। उसके बाद अक्षर पटेल के सामने थोड़ा स्ट्रगल है, बाकी प्लेयर्स के सामने ठीक ठाक है। और एनिक नोका के सामने थोड़ा यहाँ पे आप देख सकते हो। बट इन सब से भाई गेम नहीं चलता, फिर से मैं बता रहा हूँ, इन सब से गेम नहीं चलता। अगर आप सोचोगे कि भाई शिखर धवन के सामने सभी प्लेयर हैं तो शिखर धवन फ्लॉप होंगे, तो भाई आप बिल्कुल फैंटेसी खेलना छोड़ दिया, क्योंकि भाई क्रिकेट ऐसे नहीं काम करती। क्रिकेट भाई ये सब स्टैट से बहुत ही परे होकर काम करती है, ठीक है। ये एक आइडिया होता है कि भाई थोड़ा क्लियर विजन मिल जाए और बाकी क्रिकेटिंग नॉलेज होती है, जो क्रिकेटिंग सेंस होती है, उसी बेस्ट टीम बनती है। तो ये डेवलप होती है भाई, ठीक है, जैसा जैसा नॉलेज आता है क्रिकेट का। उसके बाद लियाम लिविंगस्टन के सामने भाई देखोगे ईशांत शर्मा ने काफ़ी बार आउट करा, खलील अहमद ने आउट नहीं कर पाए उतना। अक्षर पटेल के सामने ठीक ठाक है। कुलदीप यादव के सामने 13 बॉल में एक बार आउट हुए हैं, 13 बॉल में ही मुकेश सामने के आउट हुए हैं, बट काफ़ी पिटाई भी करी है मुकेश कुमार की। तो ये बात हो गई यहाँ प्लेयर्स बैटल की। अभी बाकी के प्लेयर्स बैटल की बात कर लेते हैं। तो भैया जैसा कि आपको पता भाई डेविड वार्नर का एवरेज बहुत अच्छा, तो अर्शदीप के सामने, ऋषि धवन के सामने और चहर के सामने काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, आउट नहीं हुआ है। रबाडा ने 5 बार आउट किया, हालांकि 89 बॉल्स भी खेले हैं, जिसमें से 140 लगभग रन करे भी हैं। उसके बाद सैम करन के सामने 2 बार आउट हुए हैं, जिसमें रन ज़्यादा नहीं बना पाया, ऑलमोस्ट रन बॉल है। उसके बाद पृथ्वी शॉ भाई अर्शदीप सिंह के सामने एक बार आउट हो चुके हैं, लेकिन 37 रन भी गए हैं। ऋषि धवन के सामने एक बार आउट हो गए 4 बॉल में। चहर ने यहाँ पे 2 बार आउट किया 20 बॉल में। चहर थोड़ा अच्छा कर सकते हैं पृथ्वी शॉ के अगेंस्ट। बाकी रबाडा को 10 बॉल में 11 रन और सैम करन के ने यहाँ पे 23 बॉल में एक बार आउट करा है। उसके बाद मिचेल मार्श को 8 बॉल में 19 रन बनाए हैं अर्शदीप के अगेंस्ट।
और ऋषि धवन के सामने भी आउट हुए हैं, चहर के सामने एक बार आउट हुए हैं, राहुल चहर के सामने रबाडा ने एक बार आउट किया बट रन खर्च करे हैं। उसके बाद सैम करन ने चौदह बॉल में आउट नहीं करा और रन खर्च करे हैं बीस। उसके बाद ऋषभ पंत भाई दो बॉल में दो रन करे हैं अर्शदीप के सामने, चहर के सामने तीन बॉल में छः रन, उतना कुछ खास इनका है नहीं, ठीक है। बाकी अब हर्षल पटेल को थोड़ा सुताई करी है उनकी, बाकी सैम करन को भी थोड़ा यहाँ पे पिटाई ही करी है अगर बोल सकते हो, ठीक ठाक है। तो ये हो गया प्लेयर बैटल। आगे चलते हैं टीम की तरफ नज़र डाल डाल लेते हैं क्या प्रोबेबल टीम हमारी इस मैच में रहने वाली है। तो भाई टीम की बात करने से पहले बता दूं, फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम Telegram Channel पे मिलेगी। Telegram Channel ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो भाई यहाँ पे बात करते हैं टीम की। तो भाई मैंने फिलहाल विकेट कीपिंग सेक्शन में प्रभसिमरन सिंह को रखा है। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसा कि ऋषभ पंत, ठीक है, जो कि काफ़ी हाईली सिलेक्टेड प्लेयर है। उसके बाद यहाँ पे आपके पास प्रभसिमरन सिंह है, जितेश शर्मा है और ट्रिस्टन स्टब्स हैं। तो ये चार लगभग आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में। तो इसमें भाई चारों ही चारों के चारों एक अच्छे ऑप्शन है। ट्रिस्टन स्टब्स को थोड़ा यहाँ पे निगलेक्ट करके चल सकते हो, लेकिन बाकी के सभी बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो फिलहाल मैंने प्रभसिमरन सिंह को ही दिया, आप ऋषभ पंत या तो जितेश शर्मा के साथ जा सकते हो, मैं भी जा सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है, वो टॉस पे डिपेंड नहीं करेगा। उसके बाद बैटिंग में आते हैं तो मैंने डेविड वार्नर को लिया, ठीक है, और साथ में मैंने पृथ्वी शॉ को लिया। तो दोनों ओपनर को फिलहाल ले रखा है मैंने, शायद मैं दोनों ओपनर्स ना लेके जाऊँ दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, क्योंकि भाई मुझे लग रहा है एक अच्छी खासी बॉलिंग लाइनअप है पंजाब किंग्स की तरफ से, तो स्टार्टिंग में विकटें गिर सकती है, तो इसलिए मैं एक ही ओपनर शायद लेके जाऊंगा। उसके बाद मैंने शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो के लिया। बस शिखर धवन को एज अ सेफ साइड रखा है क्योंकि 91% सिलेक्शन है, तो स्मॉल लीग में मैं रिस्क नहीं लेना चाहता ड्रॉप करने का। बट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी नहीं बना रहा क्योंकि मैंने आपको दिखाया काफ़ी स्ट्रगल है, बट बना भी सकता हूँ, देखूंगा विकेट का क्या रिपोर्ट है, टॉस का क्या रिपोर्ट है, तो उसके हिसाब से देखेंगे। तो वो सब आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट दे दूंगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन में चार ऑलराउंडर लिए हैं, थोड़ा बैलेंस टीम ही बनाया है, बट थोड़ा सा पंजाब किंग्स फेवरेबल लग रहा है, तो टॉस के अकॉर्डिंग मैं फेवरेबल उनको कर दूंगा, ठीक है। मिचेल मार्श है यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में मेरे पास, ठीक है। उसके बाद मैंने अक्षर पटेल को लिया जो कि भाई कंसिस्टेंटली विकेट्स निकालते हैं। लियाम लिविंगस्टन मस्ट है पिक है, और सैम करन आपके पास होने ही चाहिए अगर खेलते हैं, क्योंकि विकेट निकाल के दे सकते हैं और रन भी करके दे सकते हैं। बाकी सिकंदर राजा खेलते हैं तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक हो जाएगी। उसके बाद भाई क्रिस वोक्स अगर खेलते हैं तो वो है, और ऋषि धवन आपके पास ऑप्शन है, ललित यादव का आपके पास ऑप्शन है, इनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी देख सकते हो एक आधी टीम में, बाकी टीम में लेके चल सकते हो ग्रैंड लीग की टीम्स में। तो ये बात हो गई ऑलराउंडर सेक्शन की। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन में आएंगे तो आपके पास बॉलिंग सेक्शन में भाई मैंने कुलदीप यादव और अर्शदीप सिंह को लिया, लेकिन आपके पास ऑप्शन काफ़ी हैं, जैसे कि कगिसो रबाडा, एनरिक नॉर्किया नहीं खेलेंगे तो हर्षल पटेल का ऑप्शन आपके पास, ठीक है। नेथन एलिस अगर क्या बता भाई रबाडा की जगह आ जाएं। उसके बाद ईशांत शर्मा का ऑप्शन है, मुकेश कुमार का, रा, राहुल चहर, जाय रिचर्डसन, खलील अहमद, हरप्रीत बराड़, भाई ये काफ़ी अच्छे अच्छे आपके पास ऑप्शन है, इन्हें आप रोटेट करके ग्रैंड लीग की टीम्स में ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग की टीम फाइनल नहीं है। बाकी तो भाई फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर ही दूंगा। उसके बाद उसके पहले आपको बताना चाहता हूँ कि कि आपके लिए भाई ग्रैंड लीग की वीडियो भी ट्राई करूँगा कि मैं दे दूँ सुबह, ठीक है, क्योंकि यार थोड़ा मुश्किल हो रहा है वीडियो बनाने का भी, थोड़ा बिजी था, एक और वीडियो अपडेट करना और कल भी मैं भाई दोपहर से बिज़ी रहूँगा। तो देखता हूँ भाई अगर ट्राई करूँगा, अगर ग्रैंड लीग की टीम की वीडियो अभी बना दूँ तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना कि आपको टेलीग्राम पे सॉरी आपको ग्रैंड लीग की वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। सपोर्ट करोगे तो भाई सब मिलेगा। आज का रिजल्ट जाके देखो क्या ही ताबड़तोड़ रिजल्ट दिया आपको। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good luck and good bye.